आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं चिन्मय एप्लीकेशन से personal loan कैसे अप्लाई करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं, मैंने चिन्मय एप्लीकेशन से personal loan के लिए अप्लाई किया था और मुझे यहाँ पर एक लाख रुपये तक का लोन अप्रूवल मिल चुका है, जिसको मैं हंड्रेड परसेंट सोर्स के साथ बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। तो अगर आप चिन्मय एप्लीकेशन से personal loan लेना चाहते हैं तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, आपको इस वीडियो को पूरा वॉच करना है। मैं आपको इस वीडियो में फुल डिटेल्स के साथ बताने वाला हूं कि आपको चिन्मय एप्लीकेशन से कितने रुपये का personal loan मिलता है, आपको यहां पर कितना इंटरेस्ट देना पड़ता है और कैसे आपको लोन अप्लाई करना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम चिन्मय एप्लीकेशन के बारे में थोड़ा डिटेल्स में जानते हैं। तो देखिए, इस एप्लीकेशन से आपको दस हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये तक का personal loan मिल जाता है। यहाँ से आप लोन इक्यानवे दिनों से लेकर 180 दिनों तक के लिए ले सकते हैं। 100% पेपरलेस प्रोसेस रहेगा, कोई आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर अगर हम इंटरेस्ट की बात करें तो इंटरेस्ट आपको 28% से लेकर 36.5% पर एनम, यानी कि एक साल में आपको 28% से लेकर 36% तक का इंटरेस्ट आपको देना होगा। ठीक है, यहाँ पर अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर आपका एज 21 साल होना चाहिए। 21 साल से अगर आपका कम एज है तो यहाँ से आपको लोन नहीं मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। अब मैं आपको चलिए इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने का प्रोसेस बताता हूँ। सबसे पहले आपको चिन्मय एप्लीकेशन से personal loan लेने के लिए इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद ओपन का ऑप्शन मिलेगा, ओपन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अलाउ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दो लाख रुपए तक का लोन पंद्रह मिनट के अंदर मिल जाता है, वो आपको यहाँ पर बताया गया है। ऊपर नीचे ऑप्शन मिलेगा अप्लाई now, इस पर क्लिक। यहाँ पर आपको खाली बॉक्स मिलेगा, इस पर टिक करके आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा एक्सेप्ट का, इस पर क्लिक। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ से आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे। अब यहाँ पर आप इस पेज पर आ जाएंगे। सबसे पहले ऊपर में ऑप्शन मिलेगा कैप्चर प्रोफाइल पिक्चर, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद वाइल यूजिंग द ऐप, अब यहाँ पर आप एक जो है कैप्चर करेंगे अपना फोटो, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप फोटो कैप्चर करेंगे, आपका फोटो कैप्चर हो जाएगा। आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल्स फिल करना है।
सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपके मोबाइल में जीमेल अकाउंट लॉगिन होगा वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप कोई भी जीमेल अकाउंट यहाँ पर डाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एंटर पैन कार्ड नंबर, यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा लोन पर्पस का, इस पर क्लिक करेंगे। आप किस कारण से लोन लेना चाहते हैं, एजुकेशन के लिए या कोई गिफ्ट लेने के लिए या मोबाइल फ़ोन को आप नया मोबाइल फ़ोन लेना चाहते हैं, यानी कि आपका जो भी कारण है लोन लेने का वह कारण आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा मोड ऑफ कम्युनिकेशन का, इस पर क्लिक करेंगे। हिंदी इंग्लिश जो भी आपको बेस्ट लगे वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा पॉलिटिकली एक्सपोज्ड, यानी कि आप कोई पॉलिटिकल पार्टी से है या आपके फैमिली में कोई है, अगर है तो यस कर सकते हैं, नॉर्मली आपको यहाँ पर नो ही करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा योर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, इस पर क्लिक करेंगे। आप सैलरीड पर्सन है, सेल्फ एम्प्लॉयड है या कंसल्टेंट है या रिटायर्ड पर्सन है, वो आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जो कि जो भी आपका ऑक्यूपेशन है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। एग्जाम्पल, अगर आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं तो आप सैलरीड करेंगे। अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं तो स्टूडेंट आपको सिलेक्ट नहीं करना है, होम मेकर भी नहीं करना है। आपको यहाँ पर जो है सेल्फ एम्प्लॉयड का ऑप्शन मिल जाएगा, सेल्फ एम्प्लॉयड को आप सिलेक्ट करेंगे। तो मैं जिनका यहाँ पर लोन अप्लाई कर रहा हूँ, ये जो भाई है ये अपना दुकान चलाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट कर लिया है। अब ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर मैरिटल स्टेटस का, इस पर क्लिक करेंगे। आप सिंगल है या मैरिड है वो सिलेक्ट करेंगे। अब नीचे ऑप्शन मिलेगा इंटर स्पाउस नेम, यानी कि आपको अपने यहाँ पर जो है पत्नी का नाम डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा व्हीकल ऑनरशिप, इस पर क्लिक करेंगे। आप टू व्हीलर ऑन करते हैं या फोर व्हीलर ऑन करते हैं या आपके पास दोनों ही है तो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एजुकेशन बैकग्राउंड, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। आप कहाँ तक पढ़े लिखे हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा योर रेसिडेंशियल स्टेटस, इस पर क्लिक करेंगे। आपका खुद का घर है या पेरेंट का घर है वो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट बैंक अकाउंट का, इस पर क्लिक करेंगे। आपका कौन सा बैंक में अकाउंट है वो बैंक आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए सब कुछ डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा आपको कंटिन्यू का, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक पासवर्ड जो है क्रिएट करना है। कोई भी आप एक पासवर्ड डालेंगे यहाँ पर, उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे, फिर से वही पासवर्ड आप डालेंगे, आपका यहाँ पर पासवर्ड बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको एक केवाईसी कंप्लीट करना होता है। केवाईसी के लिए यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा इंटर आधार नंबर का, यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट। अब आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद सबमिट। अब आपका केवाईसी वेरीफाई होगा, आपको कुछ सेकंड वेट करना है।
अब आप आएंगे नेक्स्ट पेज पर, जहां पर आपको अपना एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स को वेरीफाई करना होता है। जैसे कि एग्जांपल आपने सैलरीड सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर आपको सैलरी स्लिप अपलोड करना होता है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट करेंगे तो आप अपना बैंक स्टेटमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। अब देखिए इस एप्लीकेशन का कुछ शर्त है जो कि आपको फॉलो करना होगा, तभी आपको चिन्मय एप्लीकेशन से personal loan मिल पाएगा। अब ये क्या शर्त है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा वेरीफाई your employment, यानी कि आपको अपना एम्प्लॉयमेंट स्टेटस वेरीफाई करना होता है। यहाँ पर अगर आप सैलरीड पर्सन होंगे तो यहाँ पर आपका जो वर्क मेल है, जहाँ पर आप काम करते हैं वहां पर आपका जो वर्क मेल है वो मेल यहाँ पर आपको डाल देना है, ईमेल आईडी। उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा सैलरी स्लिप का, या तो आप वर्क मेल भी डाल सकते हैं या यहाँ पर आप सैलरी स्लिप ऑफर लेटर भी डाल के वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अपलोड सैलरी स्लिप का, इस पर क्लिक करके आपको अपना सैलरी स्लिप को या ऑफर लेटर को अपलोड करना है, जिससे आपका लोन अप्रूवल आपको मिलेगा। अगर आप मतलब सैलरीड पर्सन नहीं है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, तो आप अपना सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना एम्प्लॉयमेंट स्टेटस को सैलरी स्लिप या बैंक स्टेटमेंट अपलोड करके वेरीफाई कर लेना है। अब यहाँ पर आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपने बैंक को वेरीफाई करना है। इसके लिए आपने जो बैंक डिटेल्स डाला था, जो बैंक अकाउंट आपने सेलेक्ट किया था जिस बैंक का, वो बैंक आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप अपना अकाउंट डिटेल्स डालकर यहाँ से आप नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपका डिटेल्स को चेक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ सेकंड वेट करना है। उसके बाद चेक करने के बाद आपको एक लोन अप्रूवल दिया जाएगा, जिसको आप डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप मेरा यहाँ पर एक लाख रुपए का क्रेडिट लिमिट मुझे मिल चुका है, एक लाख रुपए का लोन मिल चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल कंप्लीट है, केवाईसी वेरिफिकेशन कंप्लीट है, एम्प्लॉयमेंट वेरिफिकेशन मैंने कंप्लीट कर लिया है, सारा कुछ कंप्लीट कर लिया है। बस यहाँ पर आपको अपना ई मैंडेट को कंप्लीट कर लेना है, यानी कि ई साइन को आपको कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद आपका जो भी अमाउंट है वो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। अब ये ई मैंडेट क्या होता है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ई मैंडेट का मतलब होता है कि यहाँ पर आपका जो किस्त बनेगा इस अमाउंट में, यानी कि अगर आपको पचास हजार रुपये का अमाउंट अप्रूव्ड होता है नब्बे दिनों के लिए, तो आपका जो पर मंथ का किस्त बनेगा, जैसे कि एग्जांपल आपका तीस हजार रुपये का किस्त बनता है, तो ये जो किस्त आपका है वो आपके अकाउंट से ऑटोमेटिकली काट लिया जाएगा। इसीलिए आपको ई मैंडेट को वेरीफाई करना होता है। तो ये आप वेरीफाई कंप्लीट कर लेंगे, आपका जो भी अमाउंट यहाँ पर अप्रूव्ड होगा वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर, इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाएगा। तो इस प्रकार से अभी आपको चिन्मय एप्लीकेशन से personal loan के लिए अप्लाई करना है, personal loan लेना है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चिन्मय एप्लीकेशन से personal loan लेना चाहते हैं तो मैंने आपको ए टू जेड प्रोसेस बता दिया है। अगर आपको बाय चांस इस एप्लीकेशन से लोन नहीं मिलता है किसी कारण से, तो मैं आपको और एक एप्लीकेशन का link description box, comment box में दे दूंगा, जहां पर आप ओनली केवाईसी पर personal loan ले सकते हैं।
चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आपको नीचे कमेंट करके बताना है कि आपको लोन मिला या नहीं मिला। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।